हेलो दोस्तों, वेलकम टू tutortips. मैं हूं सरबजीत सिंह। आज हम करेंगे क्लास प्लस वन की फाइनेंशियल accounting का नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है Depreciation. Depreciation चैप्टर बहुत ही सिंपल और स्कोरिंग चैप्टर है। अगर आप इसके कंसेप्ट को अच्छे तरीके से समझ लोगे तो आपको बहुत ही ईजी लगेगा। हम भी यहाँ पर आपको कंसेप्ट ही क्लियर करने के लिए आए हैं, सो करते हैं कंसेप्ट को क्लियर। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं Depreciation का मीनिंग और क्यों कैलकुलेट करते हैं हम Depreciation और इसकी जर्नल एंट्री क्या-क्या होगी और कौन-कौन से मेथड्स होते हैं। अकॉर्डिंग टू मेथड्स मैं एग्जांपल भी आपको करवाने वाला हूं। ओके, चलिए अब हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले Depreciation के मीनिंग के साथ। ओके, अब Depreciation हम सभी एसेट्स पर चार्ज करते हैं, सभी फिक्स्ड एसेट्स पर। जितने भी हमारे पास फिक्स्ड एसेट्स हैं उन सब पर हम Depreciation चार्ज करते हैं। अगर फिक्स्ड एसेट्स क्या होते हैं वो आपको मालूम ही होगा। वो सभी एसेट्स जिनकी लाइफ वन ईयर से ज़्यादा होती है या फिर नेचर में फिक्स्ड होते हैं, उन सबको हम फिक्स्ड एसेट्स बोलते हैं। मैं वीडियो में लिंक दे दूंगा आपको टर्मिनोलॉजी का, अगर आपने अपनी टर्मिनोलॉजी नहीं देखी और अच्छे तरीके से फिक्स्ड एसेट्स का मीनिंग समझे, पहले फिक्स्ड एसेट कौन से होते हैं और किस किस पे एसेट्स पे Depreciation लगनी है वो भी आपको पता चल जाएगा। सभी टाइप्स ऑफ फिक्स्ड एसेट पर Depreciation चार्ज होगा, एक एसेट को छोड़ के, वो कौन सा होता है? लैंड। लैंड हमारी डेप्रिशिएट नहीं होती, वो यूज करने के बाद डे बाय डे जो है उसकी वैल्यू इंक्रीज होती है। सो फिक्स्ड एसेट्स को जब भी हम यूज करते रहते हैं उसकी वैल्यू क्या होती रहती है? कम होती रहती है। उस कम होने वाली वैल्यू को हम बोलते हैं Depreciation. फॉर एग्जांपल, जैसे आपने कार ली, आप कार जब शोरूम से निकलवाते हो वो आपको दस लाख की पड़ती है, लेकिन आप अगर वन मंथ बाद भी उसको बेचने जाओगे तो वो दस लाख की नहीं बिकेगी। ठीक है, अगर वन ईयर के बाद बेचोगे तो भी दस लाख की नहीं बिकेगी, वो कम होता जाएगा उसका प्राइस। ठीक है, एक साल के बाद बेचोगे दो तीन लाख आपको Depreciation उसकी चार्ज एक तरीके से हो जाएगी आपकी, अगर आपका पर्सनल एसेट्स भी है तो। ठीक है, सो जितनी भी ओरिजिनल कॉस्ट है उसमें से जो हम ईयर ऑन ईयर, अ, Depreciation का अमाउंट निकालते रहेंगे वो कैसे कैलकुलेट करना है वो हम आगे समझेंगे। उस अमाउंट को निकालने के बाद जो वैल्यू हमारे पास बच जाती है उसे हम बुक वैल्यू बोलते हैं। तो जो वैल्यू हम निकालते हैं उसे हम बोलते हैं Depreciation. Depreciation को हम इनडायरेक्ट एक्सपेंस के रूप में, अ, ट्रीट करते हैं। इसको हम पी एंड एल अकाउंट में डालते हैं। जो भी हमारे बिजनेस की पी एंड एल बनता है वो आपको आगे बनाना सिखाएंगे कैसे बनना है, वो आगे अभी आपका सिलेबस वहां पर तक नहीं पहुंचा। तो ये हमारा एक्सपेंस कौन सा होगा? इनडायरेक्ट एक्सपेंस होगा। अब Depreciation तीन तरह की होती है।
मीनिंग तीनों का सेम है, decrease in the value of assets, लेकिन वो तीन तरह के एसेट्स होते हैं और तीन तरह के एसेट्स पर उनका नेम अलग-अलग हो जाता है। पहला नेम है हमारे पास Depreciation, दूसरा नेम है हमारे पास डिप्लेशन और थर्ड नेम है हमारे पास अमोर्टाइजेशन। अब Depreciation हमारे जो वर्ड है जिस वो एसेट्स पर लगता है जो एसेट होते हैं tangible in the nature. Tangible in the nature means Jin asset को हम देख सकते हैं, छू सकते हैं और महसूस कर सकते हैं, वो सारे एसेट्स हमारे क्या है, टेंजिबल। टेंजिबल एसेट की डिक्रीज इन वैल्यू जो होती है उस अमाउंट को हम बोलते हैं Depreciation. सेकंड वर्ड है हमारे पास डिप्लेशन। डिप्लेशन वो एसेट्स पर लगता है जिसे हम जैसे नेचुरल रिसोर्सेज है जिसको यूज करके हम प्रोडक्शन करते हैं, वो सभी पर हमारा डिप्लेशन वर्ड यूज होता है। डिक्रीज उनकी वैल्यू में होती है। जैसे हम कोल की माइनिंग करते हैं, गोल्ड की करते हैं, वो सारे क्या है, वो डिक्रीज होता रहता है होली होली जो भी उनकी माइनिंग होती है, उनकी वैल्यू में जो डिक्रीज आता है उसे हम बोलते हैं डिप्लेशन। लास्ट नेम है हमारे पास अमोर्टाइजेशन। अमोर्टाइजेशन वर्ड हम यूज करते हैं इनटेंजिबल फिक्स्ड एसेट की जब वैल्यू डिक्रीज होती है उसे बुक्स में शो करने के लिए उसे अमोर्टाइजेशन बोलते हैं। ठीक है, इंटेंजिबल हमारे पास कौन कौन से एसेट्स होते हैं, like goodwill, patent, trademark, leasehold, copyrights, इन सब की वैल्यू में अगर हमारे पास कोई डिक्रीज आ रहा है तो उसे हम बोलेंगे अमोर्टाइजेशन। क्लियर? सो नेक्स्ट है हमारे पास कि why do we need to calculate depreciation. अब हमें जरूरत क्या है भाई, क्यों करनी है कैलकुलेट हमने Depreciation? अगर सपोज हमें, अगर हम Depreciation का अमाउंट ही कैलकुलेट नहीं करते तो हम एक एग्जैक्ट प्रॉफिट पर पहुंच सकते हैं? नहीं पहुंच सकते। एग्जैक्ट नेट प्रॉफिट निकालने के लिए हमें Depreciation भी कैलकुलेट करनी पड़ती है। सपोज एक चीज को प्रोड्यूस करने के लिए हमारी मशीन कितनी घसी है, मींस सपोज हमने 1000 प्रोडक्ट की, अ, प्रोडक्शन की है इन द ईयर, अब उस साल में 1000 प्रोडक्ट बनाने पर वो Depreciation जो हुई है मशीन हमारी, जो मशीनरी हमारी घस गई है, घसावट जिस पे हम बोलते हैं, डेप्रिशिएट हुई है, उस वैल्यू को हम बुक्स में रिकॉर्ड करेंगे ना। अगर नहीं करेंगे तो हमारा आफ्टर 10 ईयर या फिर आफ्टर लाइफ जो एक्सपेक्टेड लाइफ है एसेट की, उसके खत्म होने के बाद हम देखेंगे कि हमारा एसेट्स तो खत्म हो गया, अब जकदम हम अब एमरजेंसी में हमें वो एसेट्स खरीदना पड़ेगा, वो कहाँ से खरीदेंगे फिर, ठीक है, क्योंकि बुक्स में हम साथ ही साथ वैल्यू कम करते रहेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि हमारा एसेट जाने वाला है, अब, अब नए एसेट की तैयारी करो, नया एसेट खरीदना है, अब Depreciation का फंड बना लो, कुछ बना लो, वो सारा कुछ करके हम कर सकते हैं। ठीक है, सो एग्जैक्ट नेट प्रॉफिट निकालने के लिए हमें कैलकुलेट करनी पड़ती है Depreciation. सेकंड हमारे इंपॉर्टेंस है, इसकी नीड आते हैं क्योंकि हम एसेट्स की एग्जैक्ट वैल्यू दिखाते हैं बैलेंस शीट में। अगर हम Depreciation नहीं निकाल पा, निकालते तो जो एक्चुअल वैल्यू है हमारे पास एसेट्स की 2 साल के बाद वो नहीं दिखेगी, वो तो ओरिजिनल कॉस्ट ही दिखी जाएगी। जितने 10 लाख का खरीदा वो 10 लाख ही वहां पर रहेगा। अगर 10 लाख पर हमने 2 लाख Depreciation चार्ज कर लिया है तो वैल्यू दिखनी चाहिए 8 लाख। ओके, तो वो 8 लाख दिखाने के लिए भी हमें Depreciation कैलकुलेट करने की जरूरत होती है।
सो, अब जब हमारा एसेट्स खत्म हो चुका है, डेप्रिशिएट हो चुका है, फुली डेप्रिशिएट हो चुका है हंड्रेड परसेंट, तो हमें रिप्लेसमेंट के लिए भी फंड चाहिए। वो फंड हम Depreciation के अमाउंट में कैलकुलेट करके अपने side by side year on year side by side रखते जाएंगे, तो हमारे पास टोटल जब रिप्लेसमेंट का आएगा तो हमारे पास उतने फंड्स होंगे जितना हम न्यू एसेट परचेज कर सकें, ठीक है। अब इंडियन कंपनी एक्ट में इसे क्या स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट बना दिया गया है कि ये आपको करना ही है भाई, आपने अपना लॉस ये दिखाना ही है, ये एक्सपेंस इंटरेक्ट है, इसको आप चार्ज करोगे और अपना प्रॉफिट जो है कम करके वैसे ही चार्ज करना है, ठीक है। अब Depreciation कैलकुलेट करने के मेथड समझाने से पहले मैं आपको जर्नल एंट्री सिखा देता हूं, क्योंकि जर्नल एंट्री कोई कौन सा भी मेथड आप चूज कर लो, सभी मेथड्स में जर्नल एंट्री तो वही रहेगी जो है। ओके, तो जर्नल एंट्री आप रिकॉर्डिंग सीख लो, उसके बाद कोई भी कौन सा भी मेथड आप यूज कर रहे हो वो मेथड तो उसकी कैलकुलेशन है Depreciation के अमाउंट की, वो अमाउंट निकालोगे, लेकिन जर्नल एंट्री चेंज नहीं होने वाली। ओके, अब जर्नल एंट्री के हम क्या करेंगे, दो केसेस डिस्कस करने वाले हैं। पहला केस है हमारे पास when the net book value of asset is shown on the balance sheet after deducting the amount of depreciation from the opening book value of an assets. अब जब हम बैलेंस शीट में ओरिजिनल वैल्यू से Depreciation लेस करके दिखाएंगे तब जर्नल एंट्री क्या डलेगी, और अगर सेकंड केस होगा उसमें क्या डलेगी। फर्स्ट केस में अब लेस करके दिखाने वाले हैं तो हमारी जो एंट्री पड़ेगी वो आ जाएगी depreciation account debit to assets account. कोई भी एसेट हो सकता है, जो भी एसेट होगा उसका नेम लिख देंगे। जहां पर बिल्डिंग है तो बिल्डिंग, फर्नीचर है तो फर्नीचर, प्लांट है तो प्लांट, कौन सा भी नेम आ सकता है। Depreciation account debit to name of fixed assets account. Okay, depreciation को हमने डेबिट करना है क्योंकि हमारा एक्सपेंस है according to nominal rule of accounting. जो गोल्डन रूल्स है हमारे accounting के, अगर आपने वो नहीं देखे तो मैं आपको वीडियो का लिंक दे रहा हूं आई बटन में, वो देख लीजिए। बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है गोल्डन रूल्स ऑफ accounting. आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो accounting का, वो समझ हो लग जाएगा आपको। अब जब तक accounting में हो, आप आगे प्लस टू कर रहे हो, बी कॉम कर रहे हो या फिर अकाउंट्स पढ़ रहे हो कहीं पे भी, तो आपको गोल्डन रूल्स ऑफ accounting की जरूरत तो पड़ेगी ही पड़ेगी, ठीक है। तो उस वीडियो को बहुत अच्छे तरीके से देखिए, जितनी ज्यादा उसको आप बारीकी से देखोगे उतनी अच्छे तरीके से आपको वो समझ लग सकेंगे। सो Depreciation को हम डेबिट करने वाले हैं अकॉर्डिंग टू नॉमिनल अकाउंट। जो हमारा नॉमिनल रूल होता है, ऑल एक्सपेंसेस हम डेबिट करते हैं तो उसको हम डेबिट करेंगे। और नेम ऑफ एसेट्स को हम क्रेडिट करने वाले हैं क्योंकि एसेट्स पर लगता है रियल अकाउंट और एसेट की वैल्यू कम हो रही है, हमसे वो जा रहा है, गोज आउट हो रहा है, उसको हम क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। ओके, नेक्स्ट केस कर लेते हैं हम। When the original book value of asset shown on the balance sheet and accumulated depreciation और provision for depreciation account open and show on the liability side of the balance sheet. अब क्या करते हैं हम, जो भी Depreciation कैलकुलेट करते हैं किसी भी एसेट पे, उस एसेट की वैल्यू कम करके बैलेंस शीट में नहीं दिखाएंगे। बैलेंस शीट क्या होती है वो सब कुछ आपको हम पढ़ा देंगे बाद में, तो बैलेंस शीट में नहीं वो दिखाने वाले, हम उसके अगेंस्ट लायबिलिटी साइड दिखा देंगे। जैसे आपने accounting क्वेश्चन में पढ़ा था ना, asset is equal to capital plus liability, वो ही हमारी बैलेंस शीट होती है। accounting क्वेश्चन में आपने थोड़ी सी बैलेंस शीट की भी थी। ओके, तो एसेट्स की वैल्यू फुल दिखानी है, Depreciation सब्ट्रैक्ट नहीं करनी, और एक लायबिलिटी क्रिएट कर देनी है नहीं, जिसको हम बोलते हैं provision for depreciation on dash assets. Okay, अब इस केस में क्या होगा, Depreciation अकाउंट तो डेबिट ही रहेगा क्योंकि बहुत हमारा एक्सपेंस है, जैसे हमने पीछे डेबिट किया वो वैसे ही डेबिट हो जाएगा। सेकंड अकाउंट जो क्रेडिट होने वाला है वो एसेट को नहीं डालेंगे क्योंकि एसेट की वैल्यू कम नहीं कर रहा है हम, जहाँ पर एसेट तो फुल शो कर रहे हैं, तो एसेट की वैल्यू नहीं कम कर रहे तो एसेट को वो क्रेडिट नहीं करेंगे हम, तो हम एक नया अकाउंट क्रेडिट करेंगे जिसे हम बोलते हैं provision for depreciation on assets account. कोई भी एसेट अकाउंट हो सकता है, ठीक है। अब ये हमारी लायबिलिटी बन जाएगी क्योंकि क्रेडिट बैलेंस आ जाएगा इसका, ये भी हमारे एसेट्स की ही जा रहा है, इसको हम क्या करेंगे, क्रेडिट आएगा। रियल अकाउंट के अकॉर्डिंग एसेट गोज आउट हो रहा है तो इसको हम क्रेडिट करने वाले हैं, बनेगा क्रेडिट बैलेंस हमारा जाएगा लायबिलिटी साइड। तो जर्नल एंट्री हमारी क्या बन जाएगी, depreciation account debit to provision for dash assets account. कौन सा भी एसेट हो सकता है, प्लांट, मशीन, जो भी हमारा बिल्डिंग, फर्नीचर, फिक्सचर, कंप्यूटर, ये सारा कुछ कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो ये हमारी जर्नल एंट्री आपको समझ लग गई है तो बहुत अच्छी बात है। जो जर्नल एंट्री आप दिमाग में बैठा लीजिए, इससे आपको इजी रहेगा Depreciation चैप्टर को सॉल्व करना। आगे हम डिस्कस करेंगे Methods of Depreciation. अब वैसे तो मेथड्स जो हमारे पास Depreciation के हैं वो तो नियर अबाउट 10 टू 11 है, 10 में Depreciation मेथड्स होते हैं, लेकिन आपके सिलेबस में ओनली एंड ओनली 2 मेथड्स हैं। पहला है Straight-line Method और दूसरा है written down value method. So हम जो दोनों ही डिस्कस करने वाले हैं, बाकी के मेथड्स हम डिस्कस नहीं करेंगे, वो थोड़े इजी हैं, ऐसे इतने टफ नहीं है, लेकिन वो आपके लिए सिलेबस में नहीं है तो ज़्यादा सिलेबस पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। पहला हम करेंगे Straight-line Method, दूसरा हम करेंगे written down value method. Okay, straight line method means same amount, एक fixed amount year on year charge करना है Depreciation का, जितना भी एक बार आप कैलकुलेट कर लोगे। इसको हम ओरिजिनल कॉस्ट मेथड भी बोलते हैं और फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड भी बोलते हैं। मींस एक फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट लग जाती है, जितनी भी उसकी लाइफ होती है एसेट की, वो उतनी Depreciation हम हर साल चार्ज करते हैं बुक्स में। ओके, अब Straight-line Method की Depreciation कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास दो फॉर्मूले होंगे। एक तो वैल्यूज हमें गिवन होगी उसके साथ हम कैलकुलेट करेंगे, और एक परसेंटेज गिवन होगी उसके साथ कैलकुलेट करेंगे। तो पहले हम वैल्यू वाला देख लेते हैं, वो क्या कैलकुलेट करना है। उसका फॉर्मूला है simple, total cost of an asset minus scrap value over expected life of an assets. Total cost of an asset means जितने हमें एसेट्स की टोटल कॉस्ट पड़ी है, मींस जितने का वो खरीदा और उसकी इंस्टॉलेशन, उसके ले आने का खर्चा, ट्रांसपोर्टेशन वगैरह सारे एक्सपेंसेस जो जब तक वो पुट टू यूज नहीं हो जाता तब तक के सभी एक्सपेंसेस को ऐड करने के बाद जो हमें कॉस्ट पड़ी है उसे हम बोलते हैं total cost of an assets. Total cost में से हम सब्ट्रैक्ट करने वाले हैं स्क्रैप वैल्यू। अब स्क्रैप वैल्यू क्या होती है, सपोज अगर कोई चीज आप खरीदते हो प्लांट ही खरीद लेते हो, कोई प्लांट है उसकी कुछ लाइफ है, उस लाइफ के बाद वो स्क्रैप तो जाएगा ही जाएगा, क्योंकि प्लांट जो भी हमारा मशीनरी होती है वो आयरन की होती है, ठीक है, लोहे की चीज है तो उसका स्क्रैप तो जाएगा ना। अगर प्लास्टिक की चीज है प्लास्टिक भी स्क्रैप में चले जाएगी रद्दी के भाव, ठीक है। अगर वो कुछ स्क्रैप वैल्यू है उसका, उस वैल्यू को हम लेस करने के बाद अमाउंट निकालेंगे, ठीक है। वो आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि स्क्रैप वैल्यू आपने नहीं कैलकुलेट करनी, भी इस मशीन की कितनी है कितनी हो सकती है। स्क्रैप वैल्यू आपको क्वेश्चन में गिवन होगी, रेजिडुअल वैल्यू बोल सकते हैं उसको, स्क्रैप वैल्यू बोल सकते हैं, दो चीजें आपको क्वेश्चन में लिखी आ जा सकती है। और डिवाइड करना है हमने estimated life on asset, estimated life of an asset. Estimate means वो देखना है, अगर सपोज हमने एक प्लांट लिया, मशीनरी ली है, वो मशीन हम हमने देख लिया कि भाई दस साल तो चलेगी कम से कम, एस्टीमेट है, ये एग्जैक्ट नहीं होता, एस्टीमेट होता है, बीस साल भी चल सकती है, पंद्रह, बारह, तेरह, मतलब कितने भी साल चल सकती है, पहले भी खराब हो सकती है, लेकिन एस्टीमेटेड लाइफ लेनी है आपने। ओके, सो टोटल कॉस्ट में से स्क्रैप वैल्यू लेस करने के बाद हम एस्टीमेट वैल्यू से उसको डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा amount of depreciation per annum जो हर साल हमने चार्ज करना है। ओके, सपोज कर लीजिए हमारे पास 90,000 की मशीनरी है, उसमें हमने 10,000 इंस्टॉलेशन के लगा दिए, तो हमारे पास टोटल जो मशीन की वैल्यू बन गई वो बन गई एक लाख रुपीज़, और उसमें से हमारे पास उसकी जो वैल्यू है, स्क्रैप वैल्यू है, वो है दस हज़ार। स्क्रैप वैल्यू उसकी दस हज़ार है, वो हम सब्ट्रैक्ट करेंगे और डिवाइड करेंगे एस्टिमेटेड लाइफ, वो आपको गिवन है, एस्टिमेटेड लाइफ हमारी है टेन ईयर। ओके, सो एक लाख से सब्ट्रैक्ट करेंगे, स्क्रैप वैल्यू हमारी कितनी है दस हज़ार, और उसको डिवाइड करेंगे टेन साल जो भी टेन, टेन ईयर हमें दिए हुए हैं, तो नाइन्टी थाउजेंड डिवाइडेड बाय टेन, तो हमारे पास अमाउंट ऑफ Depreciation निकल के आ जाएगा नाइन थाउजेंड पर एनम। ओके, ऐसे कैलकुलेट करोगे आप अमाउंट ऑफ Depreciation. अब इसके बाद आपको परसेंटेज ऑफ Depreciation या रेट ऑफ Depreciation कैलकुलेट करने को भी बोल सकता है वो क्वेश्चन में। अब Depreciation का अमाउंट निकाल लिया आपने, अब किस रेट पर Depreciation चार्ज हो रही है वो भी बोलेगा निकालो भी, मुझे निकाल के दो, मुझे नहीं समझ आई। अब रेट ऑफ Depreciation कैलकुलेट करने का फार्मूला है हमारे पास, amount of depreciation divided by total cost of an assets multiply by 100। अब अमाउंट ऑफ Depreciation हमारा कितना निकला है 9000, टोटल कॉस्ट हमारी कितनी है 1 लाख। ओके, मल्टीप्लाई बाय करना है हमने 100 से। अब 1 लाख को इसको कट कर देते हैं तो हमारे पास निकल के अमाउंट जो आ गया वो आ गया 9%। सो रेट ऑफ Depreciation हमारा कितना निकला 9%। ओके, रेट ऑफ Depreciation आपने ऐसे कैलकुलेट करना है, क्लियर। अब एक और तरीका है Depreciation कैलकुलेट करने का, जैसे मैंने पहले बोला Straight-line मेथड्स में दो तरीके से कैलकुलेट होगी, एक तो फार्मूला आपको अमाउंट फिगर्स गिवन होगी उससे होगा, और एक रेट सिंपली गिवन होगा, आप उससे सिंपली कर लोगे। ओके, अगर आपको क्वेश्चन में गिवन है रेट ऑफ Depreciation जो हमने कैलकुलेट किया ना पिछली एग्जांपल में, सपोज वो गिवन है 10%, तो आपने कुछ नहीं देखना और रेसिडुअल वैल्यू या फिर उसकी लाइफ कुछ नहीं देखना, आपने सिंपल रेट से मल्टीप्लाई करके उसकी अमाउंट ऑफ Depreciation निकाल लेनी है। ओके, अब जब रेट गिवन हो तब Depreciation निकालने का क्या फॉर्मूला है? Total cost of an assets multiply by rate of depreciation. Okay, अब इस केस में अगर आपको 10% रेट दिया है, आप पहली एग्जांपल को बोल जो मैं उससे कंटिन्यू नहीं कर रहा हूं, मैं एक एग्जांपल आगे ले रहा हूं। आपको जो आपके पास बिल्डिंग है 10 लाख की, उसके रेट ऑफ Depreciation आपको दे दिया 10%। आप क्या करोगे, 10 lakh multiply by 10 divided by 100, 10% means 10 by 100, यही होता है ना परसेंटेज। इसको कट कर लोगे तो आपके पास Depreciation निकल के आ जाएगा अमाउंट कितना, 1 लाख। इसमें आपको एस्टिमेटेड लाइफ देखने की कोई जरूरत नहीं थी और रेसिडुअल वैल्यू या स्क्रैप वैल्यू भी देखने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आपको रेट ऑफ Depreciation दिया हुआ है तो आप सिंपली मल्टीप्लाई कर दोगे टोटल कॉस्ट ऑफ एसेट को रेट ऑफ Depreciation के साथ। ओके, चलो चलिए अब आप एक एग्जांपल कर लेते हैं इसकी हम Straight-line Method की, फिर हम नेक्स्ट मेथड को करेंगे। फुल फ्लैज एग्जांपल कर लो जैसे आपको क्वेश्चन आने वाला है। सो स्टार्ट करता हूं question. On 1 April 2022 machinery purchased for rupees 11 lakh and paid for transportation charges 1,50,000 to install the machinery on our plant and pay installation charges also for rupees 50,000. Scrap value will be 1 lakh and the useful life of the machinery is 20 year. Year ended 31st March, charge depreciation with the straight line method of depreciation. So हमारे पास ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी दी हुई है, वैल्यू ऑफ एसेट्स दी हुई है और इंस्टॉलेशन चार्जेस दिए हुए हैं। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, total cost of an assets. मैं आपको एक बार फॉर्मूला लिख के दिखा देता हूं, उसमें कौन-कौन सी चीज चाहिए वो आप देख लीजिए। Depreciation का हमारा फॉर्मूला है total cost of an assets minus scrap value divided by expected life या फिर estimated life of an assets. So total cost हम निकाल लेते हैं और स्क्रैप वैल्यू और एस्टिमेटेड लाइफ हमें दी हुई है, तो टोटल कॉस्ट हमारी कैसे निकल जाएगी, value of assets plus all expenses till put to use. So 11 lakh plus 1,50,000 plus 50,000, तो हमारे पास टोटल कॉस्ट आ गई 13 लाख। तो चलिए अब इसे हम लिखते हैं Depreciation के फॉर्मूले में, 13 लाख माइनस 1 लाख डिवाइडेड बाय 20, तो हमारे पास आ गया निकल के 12 लाख डिवाइडेड बाय 20, तो ये Depreciation का अमाउंट आ गया हमारे पास 60,000 पर एनम। ओके।
सो सिंपली जो हमारे पास कितना अमाउंट आ गया, 60,000 पर एनम। अगर आपको रेट ऑफ Depreciation भी निकालना है वो भी मैं आपको यहाँ पर निकाल के दे देता हूँ। Rate of depreciation is equal to depreciation per annum divided by total cost of an assets multiply by 100। अब हमारे पास अमाउंट ऑफ Depreciation जो है वो गिवन है, वो है 60,000। So total cost of asset कितनी है, 13 लाख। 60,000 डिवाइडेड बाय 13 लाख मल्टीप्लाई बाय 100 करेंगे तो हमारे पास जो कट करने के बाद जो अमा-, निकल के आएगा वो हमारा क्या बन जाएगा, रेट ऑफ Depreciation. ये हमारा पॉइंट्स में आ रहा है, ये आया 4.62%। ओके, तो चलिए अब हम नेक्स्ट मेथड की ओर चलते हैं। नेक्स्ट मेथड है हमारे पास diminishing balance method. Diminishing balance method को रिटन डाउन वैल्यू मेथड भी बोला जाता है और रिड्यूसिंग वैल्यू मेथड भी बोला जाता है। डिमिनिशिंग मीन्स कम होना, ठीक है, जो चीज कम होती है उसको बोलते हैं डिमिनिश। जितना बैलेंस डिमिनिश होकर आया उस पर Depreciation चार्ज करनी है। जैसे नेम से क्लियर हो रहा है, रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड या फिर रिड्यूसिंग वैल्यू मेथड, कि जितनी वैल्यू हमारी रिड्यूस होकर आ गई, मीन्स इस साल में हमने Depreciation 10,000 लगा दी 1 लाख पे, तो हमारे पास रिड्यूस होकर वैल्यू कितनी आ गई, 90,000। तो नेक्स्ट ईयर में हम 90,000 पर Depreciation कैलकुलेट करेंगे 10%, वो आ जाएगी हमारी 9,000। क्लियर? तो सिंपल सी बात है कि डिमिनिश जितना हो चुका है उस पर वैल्यू लगानी, ना कि ओरिजिनल कॉस्ट पर नहीं लगेगा। जितना वैल्यू अभी बुक वैल्यू है हमारा बुक्स में उस पर Depreciation हम चार्ज करेंगे, कोई ओरिजिनल कॉस्ट पर चार्ज नहीं करेंगे। सो Diminishing Balance Method में तो आपको रेट ऑफ Depreciation गिवन ही होगा, तो उससे ही परसेंटेज निकालोगे सीधी और Depreciation का अमाउंट निकल जाएगा। इसका सिंपल सा फॉर्मूला है, जैसे स्ट्रेट लाइन में, अ, परसेंटेज गिवन होती थी, जो फॉर्मूला लगाते थे ना वही फॉर्मूला लगेगा इसमें भी। क्या है वो formula? Total cost of an assets multiply by rate of depreciation divided by 100। Okay, so cost of an asset में क्या इंक्लूड है? जो हमारे Straight-line Method में किया था वैसे ही है सारा कुछ। जब तक हमारा assets put to use means, uh, use करने के काबिल नहीं हो जाता तब तक जितने भी एक्सपेंस उस पे किए हैं वो सारे ऐड करेंगे हम कॉस्ट में, तो वो बन जाएगी हमारी total cost of an asset. So ये सिंपल सा है, कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अब इसको और अच्छे से समझने के लिए इसकी एक एग्जाम्पल समझ लेते हैं। एग्जाम्पल है हमारे पास, on 1 April 2022 machinery purchase for rupees 11 lakh and paid for transportation charges 1,50,000 to transport the machinery in our plant and paid installation charges for rupees 50,000. The rate of depreciation is 10% year ending 31st March. Okay, तो मैंने सेम ही एग्जांपल ली हुई है, कोई चेंज नहीं किया, बस इसमें हम एक लास्ट में लाइन लिख देते हैं, calculate the depreciation with the diminishing balance method. So इसमें हम Diminishing Balance Method से कैलकुलेट करेंगे जो पिछली एग्जांपल थी। सिंपली अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो total cost of an asset निकाल लेंगे। 11 लाख प्लस ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस हमारे पास 1,50,000 है और इंस्टॉलेशन चार्जेस 50,000 है। जो टोटल हमारी वैल्यू बन गई 13 लाख। ओके।
अब Depreciation निकालने का हमारा फॉर्मूला क्या है? Total cost of an asset multiply by rate of depreciation. तो total cost of an asset हमारे आ गई 13 लाख और मल्टीप्लाई किया हमने 10% से, 10 बाई 100, तो हमारे Depreciation का अमाउंट निकल के आ जाएगा 1,30,000। सो ये तो हमारी पहले साल की तो जैसे स्ट्रेट लाइन में आया था वैसे ही यहाँ पर भी आ जाएगा रेट, ठीक है। लेकिन जो आगे साल आने वाले हैं उसमें जो चेंजेस होंगे उसको मैं आपको टेबल बना के इसको समझा देता हूँ। टेबल बना लेते हैं, 4 कॉलम उसमें बना लेंगे, year ended, opening balance of an asset, amount of depreciation और closing balance of an asset. So year ended में हम ईयर एंडेड लिख लेंगे। पहला तो हमारा सिंपली आ जाएगा, जो पहला ईयर हमारा एंड हो रहा है वो हो रहा है 31 मार्च 2022 में, तो उसमें हमारा ओपनिंग बैलेंस था 13 लाख और अमाउंट ऑफ Depreciation हमारे निकाला है 1,30,000, तो क्लोजिंग बैलेंस हमारा निकल के आ गया 11,70,000। नेक्स्ट ईयर हमारा एंड होगा 31 मार्च 2024 में, ओपनिंग बैलेंस हमारे पास कितना आ गया 11,70,000, इस पे Depreciation हमारी 10% लगेगी, वो हमारी लग के आ गई 1,17,000 और जो क्लोजिंग बैलेंस सब्ट्रैक्ट करने के बाद Depreciation का अमाउंट आ जाएगा हमारे पास 10,53,000। नेक्स्ट हमारा ईयर आएगा 31 मार्च 2025, तो उसमें हमारा बैलेंस क्या आ गया, वो आ गया 10,53,000 और Depreciation का अमाउंट आ जाएगा 1,05,300, तो क्लोजिंग बैलेंस निकल के हमारे पास आ गया 9,47,700। और उसके बाद हमारा आ गया 31 मार्च 2026 को, उसमें हमारा बैलेंस ओपनिंग आ गया 9,47,700, तो Depreciation का अमाउंट आ जाएगा 94,770 और क्लोजिंग बैलेंस हमारा निकल के आ जाएगा 8,52,930। सो, ऐसे ही सो ऑन हम टेबल बना लेते हैं। देखिए जी आगे फटाफट फटाफट ये सारा टेबल हमारा बन जाएगा और ये कंटिन्यू चलता ही रहेगा। अगर हम इसको चलाते रहते हैं तो ये हमारे पास 31 मार्च 40 तक भी, 2040 तक भी हमारा बैलेंस निकल के आ जाएगा इतना, ठीक है। तो ये कभी भी ऐसे जीरो नहीं होगा क्योंकि रिटर्न ऑन वैल्यू है, जितनी वैल्यू आ जाती है उस पर Depreciation चार्ज करनी है, तो वैल्यू जीरो होना असंभव है। ओके, तो ये हमारा क्या हो गया, Diminishing Balance Method का आपको समझ लग गया। Journal Entry तो वही डलेगी जो आपने डालनी है, मशीन अकाउंट भी वैसे ही बनेगा जैसे बनाते हैं, इसमें आपको कोई आ, दिक्कत नहीं आने वाली। वो हम अलग से सम कर लेंगे, वो बुक में हम सॉल्व कर ही रहे हैं साथ साथ, वो आप वहाँ से देख लीजिए। मैं आपको एक बार समराइज कर देता हूँ इसको। Diminishing Balance Method में क्या करना है, जो क्लोजिंग बैलेंस आया उस पर Depreciation चार्ज करनी है और Straight-line Method में एक बार जो अमाउंट Depreciation का निकल गया वो ही सारी उम्र लगाना है, ठीक है, जब तक एस्टिमेटेड लाइफ है अपने एसेट्स की। ओके, सो अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, कमेंट बॉक्स आपका ही है। कोई दिक्कत आ रही है कहीं पे भी किसी भी टॉपिक में आप कमेंट कीजिए, पूछिए हमसे, आपको रिप्लाई करेंगे। वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड लेडी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching, bye bye, good morning, good afternoon, good evening, good night. जब भी आप वीडियो को देख रहे हो, सत श्री अकाल।